नमस्ते, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूं आरती। shashi tharoor ने पार्टी नेताओं के रवैये को लेकर जताई नाराजगी, कहा पीसीसी अध्यक्ष मुझसे मिलते तक नहीं। कांग्रेस अध्यक्ष पद के प्रत्याशी और पार्टी सांसद shashi tharoor ने प्रदेश के पार्टी नेताओं के दोहरे व्यवहार को लेकर इशारों इशारों में नाराजगी जताई है। थरूर ने गुरुवार को मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि मेरे प्रचार के दौरान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष समेत बड़े नेता गायब रहते हैं। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे के कैंपेन के दौरान यही नेता उनके साथ बैठते हैं। थरूर के आरोप के बाद थरूर ने कहा कि पार्टी नेता खड़गे की तरफ से लोगों को आमंत्रित करते हैं और उन्हें उपस्थित होने के लिए कहते हैं। यह सब एक उम्मीदवार के लिए हुआ, लेकिन मेरे लिए कभी नहीं। थरूर ने कहा, मैंने राज्य कांग्रेस कमेटी का दौरा किया, लेकिन वहां राज्य प्रमुख उपलब्ध नहीं थे। मैं शिकायत नहीं कर रहा हूं, लेकिन क्या आपको व्यवहार में अंतर नहीं दिखता है? चुनाव से जुड़े जरूरी कागजात भी न मिलने का आरोप लगाया। थरूर यहीं रुके नहीं, उन्होंने चुनाव से जुड़े जरूरी कागजात देने में भी नेताओं पर भेदभाव का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि उन्हें सोमवार यानी 17 अक्टूबर को होने वाले चुनाव में मतदान करने वाले कांग्रेस प्रतिनिधियों की एक अधूरी सूची मिली है। साथ ही उनसे संपर्क करने के लिए सूची में कोई फोन नंबर भी नहीं मिली है। मुझे दो सूचियां मिली, पहली सूची में फोन नंबर नहीं थे, तो कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष की वोटिंग में भाग लेने वाले डेलीगेट से कैसे संपर्क कर सकता है। हालांकि थरूर सीधे-सीधे आरोप लगाने से बचते दिखे। हालांकि उन्होंने कहा कि मैं यह नहीं कह रहा हूं कि जानबूझकर है। 22 साल से चुनाव नहीं हुए थे, इसलिए हो सकता है कि कुछ चूक हो गई हो। इसी के साथ shashi tharoor ने पार्टी के बड़े नेताओं पर भेदभाव का भी आरोप लगाया। थरूर ने अपने बयान का बचाव करते हुए यह भी कहा कि वे कांग्रेस इलेक्शन अथॉरिटी के प्रमुख मधुसूदन मिस्त्री पर पक्षपात का आरोप नहीं लगा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मिस्त्री जी नहीं बल्कि कांग्रेस के बड़े नेता पक्षपात कर रहे हैं। थरूर ने कहा कि जब मैं बराबर का मौका न मिलने की बात करता हूं तो मिस्त्री जी की बात नहीं करता हूं। ये पार्टी के बड़े नेताओं के लिए है। आप देख रहे हैं कि मु-, मैं खुद दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी में आकर अपने लिए वोट मांग रहा हूं। अगर बड़े नेता दो उम्मीदवारों के बीच ऐसे फर्क करेंगे तो इसे सही कैसे माना जा सकता है। जैसा कि राहुल गांधी कहते हैं कि डरो मत, मैं भी पार्टी कार्यकर्ताओं को यही समझाता हूं कि वे भी किसी से न डरें और वोट करें।
कांग्रेस में अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए 30 सितंबर को तीन नामांकन हुए। पहला नामांकन shashi tharoor, दूसरा नामांकन झारखंड के कांग्रेस लीडर के एन त्रिपाठी और तीसरा नॉमिनेशन मल्लिकार्जुन खड़गे ने किया। इसके साथ ही तय हो गया कि अगला अध्यक्ष गैर गांधी ही होगा। थरूर और त्रिपाठी के प्रस्तावकों में इक्का दुक्का लीडर्स थे, लेकिन गांधी फैमिली की चॉइस बताए जा रहे मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रस्तावकों की लिस्ट में 30 बड़े नेताओं के नाम थे। खड़गे के साथ नेताओं की हुजूम की तस्वीर साफ कर रही है कि नॉमिनेशन ही नतीजे हैं। कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव लड़ रहे सांसद shashi tharoor ने अपनी चुनावी घोषणा पत्र से नए विवाद को जन्म दे दिया है। घोषणा पत्र के पेज नंबर दो पर छपे भारत के नक्शे से जम्मू कश्मीर और लद्दाख का कुछ हिस्सा गायब दिखा। विवाद बढ़ने पर थरूर ने अपने ट्विटर अकाउंट से विवादित नक्शे वाली पोस्ट हटा दी। संशोधित घोषणा पत्र पर ट्वीट कर उन्होंने गलती के लिए माफी मांगी। कांग्रेस में आखिर अगला अध्यक्ष कौन होता है, ये जानने के लिए जुड़े रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।